दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा Halfway House, जिसका हिंदी टाइटल है Adhe Adhure. इस प्ले को लिखा है Mohan Rakesh ने। इस प्ले की शुरुआत में हमें सावित्री नाम की आधी उम्र की महिला दिखाई पड़ती है, जो अभी-अभी काम से लौटी है। सावित्री जैसे ही अपने घर में घुसती है, वो चिड़चिड़ी दिखने लगती है, क्योंकि घर का सामान सारा बिखरा पड़ा था। वो सामान ठीक करने लगती है। तभी उसका पति महेंद्र नाथ कमरे में आता है। वो देखता है कि उसकी वाइफ आज काम से जल्दी लौट आई है। महेंद्र नाथ उससे पूछता है कि आज तुम काम से जल्दी लौट आई हो। उसकी बातों पर सावित्री ध्यान नहीं देती और सफाई करती रहती है। सावित्री गुस्से से महेंद्र नाथ से कहती है कि घर का सारा सामान बिखरा पड़ा है, मैं बाहर से लेके घर तक का क्या सारा काम मैं ही करूँगी। उसकी बातें सुनकर महेंद्र नाथ कहता है कि मैं तुम्हारी मदद कर दे रहा हूँ। सावित्री कहती है कि अगर तुम्हें मेरी मदद ही करनी थी तो तुम ही ये सारा काम कर देते। दोस्तों, सावित्री की बातें सुनकर ऐसा लग रहा था कि पूरे घर पर सावित्री का डोमिनेंस है, मतलब वो पूरे घर को कंट्रोल करना चाहती है। सफाई के दौरान सावित्री महेंद्र नाथ से बताती है कि आज मेरा बॉस सिंघानिया घर पर आ रहा है। महेंद्र नाथ ये बातें सुनकर थोड़ा ऐतराज़ करता है और कहता है कि मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद कि तुम्हारा बॉस सिंघानिया बार-बार मेरे घर पर आए। इसके अलावा वो कहता है कि मैं बाहर जाऊंगा, अगर तुम्हें तुम्हारे बॉस से मिलना है तो तुम उससे मिल सकती हो। आज मेरा दोस्त जुनेजा भी देश से वापस आ रहा है, मुझे उसके साथ कुछ बिजनेस के लिए बात करनी है। उसकी बातें सुनकर सावित्री कहती है कि तुम और तुम्हारे दोस्त दोनों ने एक साथ पैसा लगाया था बिजनेस में, लेकिन देखो तुम्हारा दोस्त आज सफल है और तुम असफल हो गए। साथ ही सावित्री इन सब के लिए जुनेजा को जिम्मेदार ठहराती है। वो कहती है कि उसने तुम्हारा इस्तेमाल किया और वो आज आगे बढ़ गया और तुम पीछे रह गए। आगे वो कहती है कि अगर तुम्हें बिजनेस करना है तो तुम अकेले करो, किसी और पर आश्रित मत रहो। सावित्री की बातें सुनकर महेंद्र नाथ कहता है कि परिस्थितियां मेरे विपरीत थी, जिसकी वजह से मैं असफल हो गया। दोस्तों, जुनेजा महेंद्र नाथ का दोस्त होता है। ये दोनों ही साथ में बिजनेस करना चाहते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस घर की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, क्योंकि केवल सावित्री ही इस घर में कमाती है। इस घर में सावित्री के अलावा उसका पति महेंद्र नाथ और साथ ही तीन बच्चे हैं। बड़ी बेटी का नाम है बिन्नी और छोटी का नाम किन्नी है। साथ ही उनका एक बेटा भी है अशोक, जिसकी उम्र करीब 25 वर्ष है, लेकिन वो भी कुछ नहीं कमाता। अशोक कुछ भी नहीं कमाता, जिसकी वजह से सावित्री को टेंशन है। अपने बेटे को जॉब दिलाने के लिए वो अलग-अलग लोगों से बात करती है, इसीलिए वो सिंघानिया को अपने घर पर बुलाती है ताकि अशोक के जॉब के लिए बात हो सके। लेकिन महेंद्र नाथ को ये नहीं पसंद है, क्योंकि उसको कहीं ना कहीं शक है कि सावित्री और सिंघानिया के बीच कुछ तो चल रहा है। इन सभी चीज़ों के अलावा घर में एक और समस्या है, वो है सावित्री की बड़ी बेटी की समस्या, बिन्नी की। एक्चुअली बिन्नी किसी मनोज नाम के व्यक्ति से भागकर शादी कर लेती है और फिर बाद में वो इंसान कहीं चला जाता है, जिसकी वजह से बिन्नी अपने माँ बाप के साथ रह रही है। तो उस हिसाब से बिन्नी का भी खर्चा सावित्री को ही उठाना पड़ रहा है। इन सारी समस्याओं को देखते हुए महेंद्र नाथ चिढ़ सा जाता है। वो कहता है कि मैं कुछ भी करूं, लेकिन परिवार में मुझे ताना ही मिलता है। साथ ही वो अशोक के ऊपर भी गुस्सा करता है। वो कहता है कि ये घर पर क्यों बैठा है, कोई काम धंधा क्यों नहीं ढूंढता। साथ ही वो बिन्नी के बारे में भी डिस्कस करता है। वो कहता है कि अगर बिन्नी भाग कर शादी न करती तो वो अपने ससुराल में रहती, ना कि अपने मायके में हम लोगों के साथ।
घर में जो सारी चीज़ें भी चल रही हैं, महेंद्रनाथ उसके लिए खुद को जिम्मेदार मानता है क्योंकि वो अभी सेटल नहीं है। साथ ही जब से सावित्री नौकरी करने लगी है, सभी चीज़ों का डिसीजन वो लेती है, हर चीज़ पर अपना अधिकार दिखाती है। साथ ही वो अपने घर में अलग अलग मर्दों को इनवाइट करती है, यानी कि उसने बहुत सारे मेल्स के साथ दोस्ती कर रखी है। ये चीज़ महेंद्रनाथ को बिल्कुल भी नहीं पसंद, लेकिन वो मजबूर है क्योंकि वो कमाता नहीं है, इसलिए अपनी बीवी पर अधिकार नहीं दिखा सकता। सावित्री अशोक से कहती है कि आज मेरा बॉस सिंघानिया तुमसे मिलने के लिए आ रहा है, मुझे तुम्हारी नौकरी के लिए उनसे बात करनी है। अपनी माँ की बातें सुनकर अशोक कहता है कि मुझे उस आदमी से कोई नौकरी नहीं चाहिए क्योंकि वो मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद, उसको ना ही बात करने की कोई तमीज़ है और ना कपड़े पहनने की। अगर वो तुम्हारा बॉस न होता तो मैं तो उसे धक्के मार कर घर से बाहर निकाल देता। अशोक की बातें सुनकर सावित्री कहती है कि तुम एक नंबर के काम चोर हो, कोई भी काम धंधा नहीं करना चाहते क्योंकि तुम्हें सोने से फुर्सत ही नहीं है। शाम को सिंघानिया घर पर आता है, सावित्री उसका स्वागत करती है। सिंघानिया घर में आकर अशोक की नौकरी के बारे में डिस्कस करने की बजाय उसकी बड़ी बेटी बिन्नी के बारे में इंटरेस्ट लेने लगता है। ये चीज़ देखकर अशोक को गुस्सा आता है। वो सोचता है कि ये मेरी बहन के बारे में क्यों इंटरेस्ट ले रहा है। वो सिंघानिया की इंसल्ट कर देता है, यानी कि वो सिंघानिया के पहनावे के बारे में कुछ ऐसा बोलता है जिसकी वजह से सिंघानिया की इंसल्ट हो जाती है। थोड़ी देर बाद सिंघानिया वहाँ से चला जाता है। अशोक गुस्से में अपनी माँ से कहता है कि तुम ऐसे लोगों को घर पे बुलाती ही क्यों हो। साथ ही अशोक ये भी कहता है कि तुम्हारे जितने भी फ्रेंड्स घर पे आते हैं, पिता को भी नहीं पसंद किए सभी घर पर आएँ। इतने में सावित्री कहती है कि मैं कमा के सबका पेट भरूं, ऊपर से सब मेरे ऊपर सवाल उठाते हैं, अब से मैं सिर्फ अपनी परवाह करूंगी। दोस्तों, ये घर पूरी तरह से बिखरा हुआ है, परिवार के सभी सदस्य अलग थलग हैं। वो सभी घर की परिस्थिति के लिए एक दूसरे को जिम्मेदार ठहराते हैं, कोई भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। सावित्री के इस तरह से अलग-अलग मर्दों को अपने घर बुलाने की वजह से उसकी छोटी बेटी पर भी बुरा असर पड़ता है। उसकी छोटी बेटी किन्नी मात्र तेरह साल की है, लेकिन वो एडल्ट लोगों की बातें सुनने में इंटरेस्ट लेती है। साथ ही अशोक भी कोई काम धाम नहीं करता, बल्कि पेपर से एक्ट्रेसेस की फ़ोटोज़ काट कर अपने पास कलेक्ट करता है और लड़कियों के पीछे घूमता है। घर में इतना सब विवाद होने के बाद महेंद्र नाथ अपने घर से अपने दोस्त जुनेजा के पास चला जाता है। वो उससे कहता है कि सावित्री मुझसे हमेशा झगड़ा करती है, सिर्फ इसलिए कि वो कमाती है और मैं अभी भी स्ट्रगल कर रहा हूँ। महेंद्र की बातें सुनकर जुनेजा कहता है कि मैं तुम्हारी बीवी से बात करूँगा। जुनेजा घर पर फ़ोन लगाता है, बिन्नी फ़ोन उठाती है। वो कहता है कि मैं तुम्हारी माँ सावित्री से मिलने आ रहा हूँ। ये बात बिन्नी अपनी माँ से जब बताती है तो वो कहती है कि आज जगमोहन मुझसे मिलने आ रहा है, मैं उसके साथ बाहर जाऊंगी। जुनेजा से कह देना कि मैं आज फ्री नहीं हूँ। दोस्तों, मैं आपको सावित्री के नेचर के बारे में बता दूं, सावित्री ने अपने टाइम में बहुत सारे मर्दों से फ्रेंडशिप की है, सिर्फ इसलिए ताकि वो उनका फ़ायदा उठाकर अपना काम निकलवा सके। जुनेजा थोड़ी देर बाद आता है और सावित्री से मिलता है।
वो बताता है कि महेंद्र की तबीयत ठीक नहीं है क्योंकि वो पूरी रात सो नहीं सका है। साथ ही वो कहता है कि महेंद्र का ब्लड प्रेशर भी बढ़ा हुआ है। जुनेजा इन सभी चीज़ों के लिए सावित्री को जिम्मेदार ठहराता है। सावित्री कहती है कि मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी है, लेकिन जुनेजा कहता है कि मुझे करनी है और तुम्हें सुनना पड़ेगा। जुनेजा की बातें सुनकर सावित्री कहती है कि महेंद्र खुद कुछ कर नहीं सकता, वो अपने दोस्तों के ऊपर निर्भर रहता है, जिसकी वजह से वो हमेशा असफल होता है और उसके दोस्त उसका फ़ायदा उठाकर सफल हो जाते हैं। सावित्री की बातें सुनकर जुनेजा कहता है कि किसी का फ़ायदा कैसे उठाना है ये तो कोई तुमसे सीखे। आगे वो कहता है कि एक समय था जब तुम्हारी शादी नहीं हुई थी तो तुमने मेरे कंधों पर अपना सर रख के सहारा लिया था। साथ ही आज के टाइम पर तुम्हारा संबंध जगमोहन और सिंघानिया जैसे लोगों से है। वो कहता है कि तुमने तो मनोज को भी फंसाना चाहा था, लेकिन वो तुम्हारे झांसे में नहीं आया, बल्कि वो तुम्हारी बेटी को भगा कर ले गया और उससे शादी कर लिया। ये चीज़ सुनकर जैसे बिन्नी के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। वो गुस्से से कहती है कि आप सब चुप हो जाइए। इस पर जुनेजा कहता है कि मुझे माफ़ कर दो बिन्नी, मैं ऐसा नहीं कहना चाहता था। आगे जुनेजा कहता है कि अगर तुमको जगमोहन और सिंघानिया जैसे लोगों के साथ रहना है तो बेशक रहो, लेकिन मेरे दोस्त को जीने दो, उसे जलील मत करो। सावित्री कहती है कि मैं बस इतना चाहती हूँ कि तुम यहाँ से चले जाओ। दोस्तों फिर जगमोहन वहाँ से चला जाता है। सावित्री इन सभी बातों पर विचार करने लगती है और फिर यहाँ पर हमारा ये प्ले एंड हो जाता है। तो दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।